क्लास 12 पॉलिटिकल ट्रेंट्स चेप्टर 6 क्या हैं अंद्राश्टियों सांगठन इंटर्नेशनल ओगनाईजेशन ठेक है क्या है अंद्राश्टियों सांगठन तिक्या पूटेश में कि दुस्य विस्यूत की दोरान ही युधों को रोगने राज्यों को आपसी जवड़ो को संती पून साधनों से सुधाने उ 사람들이 संती टाश्चा को बनाये रखने की लिए किसी अधिक संस्तरी साली और प्रुवाबसाली वीशव शनस्ता की स्थापना किया वैसकता को और अधिग महसूस किया गिया और इसके लिए परियतन आरम हो आ यांनी जब दूसरा अबसूस्योद तुसके बार देखो पहला भी सिद्वा ठीक ठाक रहा है दूसरा भी सिद्वा उस्वा परमानु का हुआ अमेरिका जापान पर गया लेकिन यह सोच आया सब के अंदर पे अगर 23 वीसिद्वीत होता है तो तो तीसरा भी सिद्वा पिस लिए अमरिका के पास अगर 3 वैसरा होता है तो सब के अगर परमानु कमिसे अगर अंदर परमानु आ करता है तो यdadeस का पुराभिनास हो जाएका कोई बचे कर देंक कि वहह लाब भर, इसलिए, जोफजा का मिलो ठीक है उसके बाद से सोचा कि अब हम लोग कुछ अलग से ऐसा संगर्ण बनाएंगे जो सभी देसों का सबसे मियन होगा और उसके बाद को सबको मानना भी पड़े था इसके परिणाम सहरुब 24 अक्टूबर 1925 को सनयक्त राष्च्ळ संग का जर्म गवा तभी से संग बनाए गया जिसका ब्लасक्त राष्च्ळ संग चलना पड़ता है अभीके टाइमी क्या है सब देस एकसाथ मिल्के चलता है कोई अगर एक अलग टायप में चलेगा मानलो ये सब एक साथ चब रहा हो दूसरा डायक्स में जाएगा तो इसको दो के रख देगा सब मिलके इसलिए अब एक साथ मिलके चलो तथा अपनी आंत्रिक वह विदेशनीति का निर्धारन और संचालन अर्णी राष्टो के सुख दुख सुविधा असुविधा यहां त प्रवल्म होता तो इसे अभी के टाइम में सब देश मिलके चलता है पहले के टाइम इस नहीं था कोई खराब ता तो स्कूर खराब करते दता है कि आज कोई भी देश चाहें वह कितना भी सकते साली क्यों नहों महा युद्धों में जीवन एबंग स्वापती की आनी को देखते हुए यह महसूस क्या गया है कि वीसो संती के बने रहने सही मानों का कल्यान और विकास संबब है अभी के टाइम में जितना भी ले उसको भी शद्य होता है कि उसका जो एकनौमी है जो अर्थशास्त्र है डेमेज हो जाएगा पर आगे बढ़ पाएक नहीं बढ़ पाएक इसमें क्या चाहता है सब कोई सांत में चलो संती पुर्वग रहे सब मिल जूड के रहे हैं ताकि उसमें क्या है सब का फाइदा अगा merryемся जो सन्यूद्राष्ट्र की सथाप्ना इसी उद्धेस से की गई है तो ज дав जो सांध्राइज की यूद्ध की में कि यूद्धों कर दो देशन के लिए अगर दो राष्ट्रों के वीज़ में आप से कुछ मद्वेद उसको भी सुल जाने के लिए अच्छा रोल निवाया है भारत सनीत राष्ट्रसंग का चेटर सदे सी है और इन वे सनीप्त राष्ट्रसंग के लक्षों की प्राप्ति तता इसको मजबू अंगे इसको और आगे बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छा भूमी का निवाते हैं भारत्य संग्धान में भी सनीप्त राष्ट्र के उदेश्यों की प्राप्ति तता विकास का उल्लेग अनुक्ष्य दिक्याउन में किया गया है जिसमें कहां गया है कि भारत अपनी नि सुरक्षा में बढ़ावा हो राष्टक बीच उची तथा समान पूर्वक संबने रहे सभी देशों की साथ मिच्या उची तो सम्मान पूर्वक संबने रहे किसी के साथ यह जो जग राज अंजर वाला को मामना ना रहे सब मिल जूर के रहे हैं भाई-भाई-ठाय करके कु संबन नहीं तथा वार्त कशन पृट करता है भारत ने हर गदं पर इस विस्वा संस्था का साथ दिया है और इसके सभी कतीविधियों में यता सक्ती यूगदान वे दिया है जब सी आइस संस्था बना भाई वार्त शास्तक योगदान में यहां तब हो सकी अगे बढ़ान आरम हुआ और सनिप्ति राज अमेरिका ने अपनी दादागिरी चलाने के पर्यास कि तरह वीश्व की राइटी को प्रमाभित भी किया था जब दूसरा भी सित्यूद जब खत्म हुआ ठीक है सेकेंड वोल्ड वर खत्म हुआ और रिस्टार्ट हो गया क्या सित्यूद हुआ बढ़ गया था एक तो रूसट हो गया था एक अमेरिका दो भाग में बढ़ गया था लेकिए जब स्ती ओदका अन्ध हो गया तब रोस तो बचा कौन अपना अमेरिका बचा तो अपना दाधागरी दिखाना सुरू करते हुआ है आप किसी के बहुत ज़्यादा पाँ रहे गुटरिट के चांदोलन भी प्रभावसाली मंच के रूम में उबर कर गया है 1990 में सनिप्त राष्ट की सदे से संख्या एक सो उनसार तक पहुच गया थी 1990 में यह जो सनिप्त राष्ट की जो संख्या इसमें 159 तक पहुच गया था ठीक है और 1997 तक यह 185 हो गया दिरे दिरे करके देशों के संख्या इसमें बढ़ रहा है जो अब 2007 में 193 है यह 2007 का बात कर रहा भी कि इतना पता नहीं 2007 तक एक सो तिरानवे देश इसमें सामीन हो गया था गोठर पेक्ष देशों के संख्या 1983 में गोठर पेक्ष आंदोलन के साथवे सिखर संविलन तक जो नई दिल्ली में हुआ था उसमें 101 तक पहुच गई थी जो कि आज 116 है यह गोठर पेक्ष यानि किसे के साफ नहीं जाएंगे गोठर पेक्ष आंदोलन मतलब क्या हम अपने देश के बारे में काली सोचेंगे एक जो क्या होता है कि कोई आदमी है उसके पीछे डाकेल जाएंगे उसके पिछे पकड़के जाएंगे नहीं होता है खुद का कुछ है यह जा करेंगे उससे के बाद और मेरा सब चल रहा है कि में होता है किि सीकी पीछे जलता रहें उससे कि बगल में बाद गल करता है लेकिन गुट थिपाकरत कि कि किसी की आगे पीछे ने गूमें, मेरा कुदका अपना देखता है, कोई लड रहा है तो इसके पीछे हम भी चलो एक ट्रो पेड लोला देते हैं, हम भी तुबहर सात है, यह नहीं है, हम लोग भारत एक्ष्ट रहो से क्या है, किसी के साथ नहीं जाएंगी, हम अपना पुद क करना है, किसी की पीछे चलेंगे तो और खराब होगा है, इसलिए गूट में पेक्षिता अंदुलन में भाग लिए इसमें, मतलब इसका बनाने का जो मेंट रोले हुआ हम लोग का यह भारत है, मेंट पॉइंट में है, इससे पता जलता है किस अंदुलन को अंतराष्टिय का उलंगन बताया, और एक ऐसी अंतराष्टिय आर्थिक व्योस्ता की स्थ्पना की मांग भी जाने लगी, जिसमें विकास सिल देश अपने समाजिक आर्थिक विकास की प्राप्ति के लिए विक्सित देशों की किर्प्या पर आसृत न रहे और आत्म निर्पर बने, कि उसे के ऊपर हम लोगों को डिपेंड रहना होड़े है, यह बता रहा है कि हम लोग वोड़न पेक्छा अंदुलन है, इसका यह मानना है कि हम लोग स्वात्र दूप से जीए और अपना विकास हम लोग फुद से करें, किसी को बलाएं कि हम लोग मोहताज दा रहे, हम रूप जैसे है, यह जो सन्युत राश्रसंग जो है, इसका बहुत सारा अंग है, शुरक्षा परिशाद है, उसके बाद जो डवर्चो है, वर्ल्ड हैंथ और यह सभी इसी का यह अंग है, तो शुरक्षा परिशाद में भी जो हम लोग भारत का इस्ताई सदिस नहीं है, उसमें अ-स्ताई सदे से के दोर पर हम लोग भारते हैं, उसमें पांच इस्ताई सदे से हैं, और दस उसमें अ-स्ताई सदे से हैं, तो अ-स्ताई सदे से जो होते हैं, कुछ दिनों के लिए चुने जाते हैं, मतलब पांच साल या पुछ तो चुने जाते हैं, वो फिर उस करता है कि हम इससे सहमती नहीं है तो इसको मानना करता है वह जो इस थाइए उसका यह पावर है लेकिन पाइस थाइप नहीं है यह जिसमें अंतराष्ट्य संगडन इंटरनेस्टन और नाइजर्शन